भोला को डंडे के हिसारे पर नाचना पड़ता था कभी उसे जोकरों के साथ फुटबॉल खेलनी पड़ती थी तो कभी आपके गोले को पार करना पड़ता था जरा सिगल्ती पर चाबुग पड़ती वह चिप्चा पिट लेता और रोलेता बोला जब सरकस में काम करता था तो बोला को डंडे के इसारे पर नचाया जाता था कभी उसे जो कर फुटबॉल खेलने को कहता तो कभी आग के गोले को पार करने के लिए कहता और थोड़ी सी भी गलती होती थी तो उससे पीटा भी जाता था और वो चुपचप पीटाई खा लेता और रोता था हाँ उसे मोटर साइकल चलाने में बड़ा मज़ा आता है पहले वो गोल मैदान में चकर काटते वे गिर जाया करता था अब नहीं गिरता बाकी जानवर उसे देखकर ताड़ियां बजाते हैं उस समय भोला उसे को अच्छा लगता था इन सारे सरकस के कारियों में उसे मोटर साइकल चलाना बहुत अच्छा लगता था और उसे मज़ा आता था वो उस गोल मैदान में चकर काटता था और गिर जाया करता था लेकिन पहले तो गिर जाता था लेकिन अब वो नहीं गिरता था और जब वो उस गोल गेरे में चकर लगाता था, तो सभी जानवर उसे देख करके तालिया बजाते थे, जो भोला को बहुत अच्छा लगता था, तो आपने देखा ना कि भोला जानवर, भोला जो था भालू, वो किस तरह से सरकस में रहता था, उसके मन के मुतावित काम भी नहीं लगता था, और इसलिए उसके सारे दोस्त उससे कहा करते थे, कि उदास मत रहा करो, इस तरह से आप लोगों को भी हमेशा मन लगके काम करना चाहिए, और कभी उदास नहीं होना चाहिए, धन्यवाद, आप लोग इस पाठ को रीड करेंगे, और रीड करने के बाद, इसमें जो कठिन सब्द सब्दर्थ मैं भेजूंगी, उसे हिंदी फश्ट की कॉपी में डेकुरेट करेंगे, और डेकुरेट करके तब कठिन सब्द सब्दर्थ लिखेंगे, और उसके बाद नए पेज पे परस्णुतर लिखेंगे, धन्यवाद.